सर्वेभ्यो नमः। Devvani sanskritam YouTube channel में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। मित्रों, संस्कृत न्याय श्रृंखला में आज मैं आपके लिए न्याय लेकर के आया हूं पैंसठवां विषकृमि न्याय। विष का अर्थ होता है जहर और कृमि का अर्थ होता है कीड़ा। जो विष का कीड़ा होता है, विष में रहने वाले कीड़े होते हैं कुछ विष में, वो क्या करते हैं, विष में ही रहते हैं, विष को ही खाते हैं और विष में ही जीवित रहते हैं और वो मरते नहीं हैं। परंतु कोई दूसरा प्राणी यदि विष को खा लेता है तो वो मर जाता है। ठीक है, तो विष कृमि न्याय माने विष का जो कीड़ा होता है वो विष को खा करके भी जीवित रहता है, परंतु कोई दूसरा प्राणी यदि विष को खा लेगा तो मर जाएगा। तो इस न्याय का प्रयोग वहां किया जाता है जहां पर किन्हीं कार्यों के माध्यम से सामान्य व्यक्ति तो हानि को प्राप्त करता है, उसे कष्ट होता है, और कुछ व्यक्ति विशेष हुआ करते हैं वो उसमें उसी कार्य से ही जीवित रहते हैं, उसी कार्य से ही जीवित रहते हैं। ठीक है, जैसे किसी गांव में बहुत सारे लोग रहते हैं और एक दो यदि चोर रहते हों और वो चोरी करके ले आए, चोरी करके ले आए तो पूरा गांव बदनाम हो जाता है। उसमें दूसरे रहने वाले लोग हैं वो उस अपमान से वो भी अपमानित हो जाते हैं। ठीक है, और जो चोर होते हैं वो सुरक्षित रह जाते हैं। तो प्राय करके इन इस न्याय का वही प्रयोग होता है जहां पर सामान्य लोगों को तो कष्ट पैदा हो जाता है और व्यक्ति विशेषों को उनसे लाभ होता है। जैसे विष से विष के कीड़े को लाभ होता है परंतु दूसरे प्राणियों को हानि हो जाती है। ठीक है, तो इसी प्रकार से हमें इससे यही शिक्षा मिलती है कि हमें आ, दूर रहना चाहिए, विष का पान नहीं करना चाहिए। विष का कीड़ा तो विष का पान करे तो कोई पर परेशानी नहीं, वो तो जिंदा रहेगा जी, हमें नहीं करना। जन सामान्य को गलत कामों से दूर रहना चाहिए। दुष्ट लोग गलत काम करें वो जीवित रह सकते हैं, ठीक है, परंतु अच्छे आदमी का तो गलत काम करने से मरना हो जाता है। ठीक है, तो चलिएगा, इससे यही शिक्षा लेते हैं, आगे के न्याय के साथ मिलते हैं। सर्वेभ्यो नमः।